हेलो बच्चों, स्वागत करता हूं आप सबको। तो यहाँ पे हम बात करेंगे प्रश्नावली 2.2 के बारे में, ठीक है। सो जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं उसका प्रश्नावली 2.2 का यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप मेरे साथ बने रहिए। पहला क्वेश्चन को देखते हैं, यहाँ पे क्या है, व्युत्क्रम ज्ञात करो। ओके, व्युत्क्रम ज्ञात करो। और इसको हम व्युत्क्रम को क्या बोलते हैं, और दूसरा टर्म में और भी इसको क्या है, गुणात्मक प्रतिलोम भी बोलते हैं। याद रखेंगे, गुणात्मक, गुणात्मक प्रतिलोम, ठीक है, ये याद रखना है। कभी-कभी आपको क्या हो जाएगा, गुणात्मक प्रतिलोम बोला जाता है, जिसको हम बोलते हैं multiplicative inverse. Okay, multiplicative inverse, गुणात्मक प्रतिलोम या फिर व्युत्क्रम ज्ञात करो। सो व्युत्क्रम भी बोलते हैं उसको। ओके, सो और दूसरा क्या बोलते हैं, गुणात्मक प्रतिलोम। सो यहाँ पे प्रश्न है और नंबर कुछ दिया गया है, इसका गुणात्मक प्रतिलोम निकालना है। गुणात्मक प्रतिलोम मतलब कुछ भी नहीं है, बस उस संख्या का अपोजिट, उल्टा कर देना है। ओके, रेसिप्रोकल कर देंगे तो हमको गुणात्मक प्रतिलोम मिल जाता है, ठीक है। गुणात्मक प्रतिलोम, जैसे यहाँ पे देखिए, इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, किसका, ये जो सिक्स लिखा है इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या हो जाएगा, सिक्स के नीचे में कुछ नहीं मतलब वन है कि नहीं, सिक्स के नीचे कुछ नहीं मतलब वन है। तो अब इसको हम क्या करेंगे, उल्टा कर देंगे तो वन क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा। सो ये हो जाएगा one by six. One by six में डायरेक्टली आपको बता दे रहा हूं कि गुणात्मक प्रतिलोम या फिर व्युत्क्रम कैसे लिखेंगे इसको, डायरेक्टली इसको आप क्या करोगे, उल्टा कर दोगे, ठीक है। कैसे कर दोगे, इस, इस संख्या को उल्टा कर दोगे। इसके नीचे में वन था, ऊपर चला गया, वन लिख गया है, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, इसका ये जो है वन बाई टू का उत्तर आप क्या लिखोगे, ये हो गया two by one. Two by one मतलब इसका हो जाएगा टू बाई वन, इस तरह से। सो नीचे का वन को हम नहीं लिखते हैं तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर अगर हम दो नंबर वाला का उत्तर लिखते हैं सो इसका हो जाएगा टू, ओनली टू। सो आपको व्युत्क्रम, व्युत्क्रम या फिर गुणात्मक प्रतिलोम मतलब उसको उल्टा कर देना है, ठीक है ना। उल्टा कर देने से आपको मिल जाएगा। सो इसको तो आप आसानी से कर सकते हो। ये तीन नंबर वाला जो सी है इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसको आप कैसे लिखोगे, इसको उल्टा कर देना है, नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे, तो सत्रह बटे आठ हो जाएगा इसका, ठीक है। सत्रह बटे आठ आपने लिख दिया इसका क्या, व्युत्क्रम। व्युत्क्रम करने के लिए आपको बस अपोजिट कर देना है, उल्टा कर देना है उसको, ठीक है। अब इसका वन का क्या होता है, नीचे में वन है, वन बाई वन है, तो इसको उल्टा भी करोगे तो वन बाई वन ही आएगा। सो वन का व्युत्क्रम क्या होता है, वन का व्युत्क्रम वन ही होता है। तो कभी-कभी ये प्रश्न आ जाता है, एक संख्या ऐसा बताइए जिसका व्युत्क्रम वही नंबर है, तो वो एक है, उसका उसका उत्तर क्या हो जाएगा, एक। एक का क्या होता है, व्युत्क्रम जो होगा एक ही रहेगा, ठीक। अब यहाँ पे थोड़ा सा देखिए, ये वाला प्रश्न, दो पूर्णांक है तीन बटे पांच, दो पूर्णांक तीन बटे पांच है, तो पहले इसको क्या करना है, आपको विषम भिन्न में बदल देना है, ठीक है।
तो विषम भिन्न में बदलने के लिए क्या करेंगे, इसको इसको गुणा कर देंगे, कितना हो जाएगा, पाँच दूनी दस, दस में तीन जोड़ दिया तेरह, तेरह बटे पाँच, ठीक है, ये तो ये भिन्न दिया गया है। अब इसको उल्टा कर देना है, व्युत्क्रम निकालने के लिए क्या करना है, इसको उल्टा करना है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, इसमें इसका उत्तर हो जाएगा पाँच बटे तेरह, ठीक है। पहले जो भिन्न था उसको हमने इस तरह से क्या कर दिया, विषम भिन्न में ले गए, विषम भिन्न में ले जाने के बाद क्या कर दिया, उसको उल्टा कर दिया, तो ये हो गया व्युत्क्रम। सो एग्जाम में एक दो प्रश्न आपको आ सकता है कि व्युत्क्रम ज्ञात करिए, व्युत्क्रम निकालिए, तो आपको इस तरह से आपको निकालना पड़ेगा, भूलना नहीं। कभी कभी गुणात्मक प्रतिलोम भी बोलते हैं, कभी कभी व्युत्क्रम बोलते हैं, अगर इंग्लिश में इसको पूछा गया तो इसको बोलते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, ठीक है। सो ये याद रखेंगे। उसके बाद आप आज हम उस वीडियो में और चीज़ देखेंगे कि जो भिन्न का गुणा हम कैसे गुणा कैसे करते थे वो तो हमने देख लिया। अब इस वीडियो में हम और देखेंगे कि भिन्न का भाग हम कैसे करते हैं, ठीक है, भिन्न का भाग करना हम सीखेंगे। ओके, इस प्रश्न पे आइए। यहाँ पे क्या है, प्रश्न नंबर प्रश्न संख्या दो पे मान ज्ञात करो, मान ज्ञात करो, और इस तरह से ए नंबर पे दिया है, ए का वन पे सिक्स भागा थ्री बटे एट, ओके, तीन, तीन, आ, तीन बटे आठ लिखा गया है, किसको, छः को तीन बटे आठ से भाग करना है, तो यहाँ पे हम भाग करेंगे। सो भाग करने के लिए आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए आप, उसके बाद आप खुद से कर सकते हो, ठीक है ना। पहले अगर इसको समझ लेते हैं आप लोग तो खुद से कर सकते हैं, अदरवाइज क्या होगा कि हमेशा आपको दूसरों से देख के लिखना पड़ेगा। पहले समझने की कोशिश करिए कि हम भाग किस प्रकार से करते हैं, ठीक है। सो भाग करने के लिए सो ए है पहले सिक्स है, अब हम डायरेक्टली भाग नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना, डायरेक्टली भाग नहीं कर सकते, तो इसको ये भाग को हम क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे और इसको उल्टा कर देंगे। पीछे वाला संख्या को क्या करना है, उल्टा करना है, आठ बटे तीन। ओके, क्या किया हमने, हम डायरेक्टली भाग नहीं कर सकते हैं तो नहीं कर सकते, तो क्या किया हमने, ये भाग को हमने गुणा कर दिया। गुणा करने से क्या हुआ, ये पीछे वाला जो संख्या है वो उल्टा हो जाएगा, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर। अब क्या हुआ, गुणा करना तो मैंने सिखाया था आपको पहला वाला वीडियो में कैसे गुणा करते हैं, ये ऊपर ऊपर का गुणा नीचे नीचे का गुणा करना था, लेकिन यहाँ पे कट जाएगा। ये देखिए इस थ्री से ये सिक्स कट जा रहा है, ये सिक्स जो है ऊपर का नंबर है और थ्री जो है नीचे का नंबर है, तो ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तीन के तीन, तीन दूनी छः। तो आप ऊपर ऊपर का गुणा करिए, ओके, यहाँ तो एक है, ऊपर ऊपर में क्या बचा, दो और आठ, दो आठ कितना होगा, सोलह, और नीचे में एक है तो नीचे का एक को हम नहीं लिखेंगे, सोलह बटे एक मतलब सोलह हो गया इसका उत्तर। तो इसी प्रकार से इसको देखते हैं, देखिए इसको हम कैसे करेंगे, यहाँ पे क्या है आपको कितना को, इकतीस को, इकतीस गुणे कर देंगे, ये भाग के जगह में हमको क्या करना है, गुणा, और इसको उल्टा कर देना है, तीन बटे दो, ठीक है। अब काट नहीं सकते हम लोग यहाँ पे, काट नहीं सकते तो क्या करना है, ऊपर का संख्या को ऊपर के साथ में और नीचे के संख्या में को नीचे के साथ में गुणा कर देना है। यहाँ पे कुछ नहीं मतलब वन है, हम लोग वन लिख सकते हैं, तो ऊपर का संख्या कितना है, थर्टी वन गुणे तीन, और नीचे में कितना है, एक गुणे दो, मतलब दो ही है बस, तो कितना हो जाएगा ये ऊपर के साथ में गुणा किया तीन नौ, है ना, नाइन्टी थ्री बटे दो। तो ये हो गया विषम भिन्न। तो विषम भिन्न है तो इसको हम क्या क्या भिन्न में ले जाते हैं, विषम भिन्न को हम मिश्र भिन्न में ले जाते हैं। तो मिश्र भिन्न में देखिए ये विषम भिन्न है, जब ऊपर का जो अंश जो है हर से बड़ा हो जाता है तो इसको विषम भिन्न बोलते हैं। जब कोई भी संख्या विषम भिन्न में आता है तो उसको हमको क्या करना पड़ता है, मिश्र भिन्न में ले जाना पड़ता है। तो इसको आप भाग करके आप मिश्र भिन्न में ले जा सकते हैं, ठीक है, या फिर इतना ही आंसर रखेंगे भी तो हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से हम इसको भाग करते हैं, ठीक है। और एक प्रश्न को ले आपको दिखाऊंगा कि भाग और कैसे करेंगे। सिंपल आपको गुणा करिए और पीछे वाला संख्या को उल्टा कर दीजिए तो भाग हो जाएगा, ठीक है ना। अब इस प्रश्न पे आइए, देखिए यहाँ पे एक प्रश्न है, पहले जो था जो भिन्न था पीछे था, अभी क्या हो गया, जो भिन्न जो है आगे की तरफ आ गया है, इसको हम कैसे भाग करते हैं। तो पहले तो ये मिश्र भिन्न है, इसको आप क्या करिए, विषम भिन्न में ले जाइए, इसको चार दूनी आठ, आठ में एक जोड़िया नौ, नौ बटे चार भागा तीन, ठीक है, इस तरह से हो गया। सो अब दूसरा बार हमको क्या करना है, ये भाग साइन को हटा देना है, चार बटे नौ, जो पहला संख्या है उसको उसी तरह से रखना है। अब ये भाग के जगह में गुणा, अब इसको उल्टा कर दीजिए, उल्टा कर दीजिए मतलब इसके नीचे में वन था, ओके, वन ऊपर चला जाएगा, थ्री जो है नीचे आ जाएगा, सो एक बटे तीन हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, एक बटे तीन, ठीक है। अब ये कट जाता है, एक बटे तीन जो है ये तीन और नौ कट जाएगा, तीन एक तीन, तीन तिया नौ, ठीक है। अब क्या बचा, ऊपर ऊपर का गुणा करना है, नीचे नीचे का गुणा करना है, तीन गुणे एक कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और चार गुणे एक कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। सो तीन बटे चार इसका उत्तर हो गया। तो इसी प्रकार से यहाँ पे आइए, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको को, कोई मिश्रित भिन्न नहीं है, तो सात, साठ बटे सात एक भाग है, इसको गुणा कर देंगे। अब इसको उल्टा करना है, उल्टा करना मतलब इसके नीचे में वन है, है कि नहीं, इसके नीचे में वन है, तो अब ये उल्टा कर देंगे तो वन ऊपर चला जाएगा और पंद्रह जो है नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हो गया। अब पंद्रह का पहाड़ा पढ़ेंगे तो पंद्रह का टेबल में ये कट जाएगा, पंद्रह के पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह पैंतालीस, पंद्रह चौको साठ, कितना आ गया, चार बार आ गया। तो चार गुणे एक कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, और सात गुणे एक कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो गुणा वाला मैंने बताया है पहले, जिन्होंने भी वो गुणा वाला वीडियो को नहीं देखा है उसको देख लीजिएगा, ठीक है ना। तो गुणा करते समय हम ऊपर के जो हर हर को अंश कर, गुणा करते हैं और नीचे, सॉरी, ऊपर का अंश अंश को गुणा करते हैं और नीचे का हर हर को हम गुणा करते हैं, मतलब ऊपर के ऊपर के साथ में गुणा और नीचे के को नीचे के साथ में गुणा। तो इस प्रकार से हम लोग इसका क्या कर सकते हैं, भाग कर सकते हैं, ठीक है। ये भाग हमने यहाँ पे दिखा दिया, मैंने ए नंबर का दो प्रश्न किया और बी का दो प्रश्न किया और बाकी आपके लिए मैंने छोड़ दिया है। अब यहाँ पे सी नंबर का कुछ प्रश्न करके आपको बताऊंगा सी का।
सो, बच्चों यहाँ पे आते हैं ये वाला प्रश्न पे सी वाला टू का सी और वन और टू को मैं करके दिखाऊँगा। तो यहाँ पे क्या है दोनों को दोनों मिश्र भिन्न है। तो मिश्र भिन्न है तो पहले इसको हम विषम भिन्न में ले जाना है। इसको विषम भिन्न में ले जाइए। विषम भिन्न में ले जाने के लिए छह गुणे तीन कितना होता है अठारह, अठारह में एक जोड़ दिया उन्नीस, उन्नीस बटे छः ये भागा है ये, ठीक है। उसी तरह से इसको ले जाइए, छः तीन दूनी छः, छः में एक जोड़ दिया सात, सात बटे तीन हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, अब ये भाग साइन को गुणा कर देना है, उन्नीस बटे छः। अब इसको गुणा कर दिया तो ये उल्टा हो जाएगा, गुणा जब भाग को अगर हम गुणा में बदल देते हैं तो पीछे वाला संख्या जो है उल्टा हो जाएगा, तीन बटे सात, ओके। अब ये क्या होगा, तीन और छह कट जाएगा, ऊपर का और नीचे का कटता है, काटते समय भी ध्यान रखना है, ऊपर का संख्या और नीचे का संख्या को ही हम काट सकते हैं। तीन एक तीन, तीन दूनी छः। अब ऊपर ऊपर का गुणा करिए, नीचे नीचे का गुणा करिए। ऊपर क्या क्या बचा है, उन्नीस और एक बचा है, उन्नीस में एक गुणा करेंगे तो उन्नीस रहेगा, दो में सात गुणा करेंगे तो फोर्टीन रहेगा, ओके, चौदह रहेगा, तो उन्नीस बटे चौदह इसका उत्तर हो जाएगा। उसी प्रकार के इसमें आ जाते हैं, इसमें इसको भी आप क्या करिए, गुणा करिए, तीन पंचे पंद्रह, पंद्रह में दो जोड़ दिया सत्रह, सत्रह बटे तीन भागा है, ठीक है, सत्रह बटे तीन भाग कर देंगे। अब इसको भी ऐसा कर दिए, चार चौको सोलह, सोलह में एक जोड़ दिया कितना हो गया सत्रह, सत्रह बटे चार हो गया, ठीक है, सत्रह बटे चार हो गया। अब क्या करना है, ये भाग को हटा देना है, सत्रह बटे तीन इसको गुणा कर दिया, ये उल्टा हो जाएगा चार बटे सत्रह, ठीक है। अब ये सत्रह और ये सत्रह कट जाएगा, सत्रह एक एक सत्रह ये भी कट गया, ठीक है। सो एक और चार को गुणा करिए ऊपर में और नीचे में तीन और एक को गुणा करिए तीन, सो चार बटे तीन आपका उत्तर हो जाता है। सो दोस्तों यहाँ पे मैंने भाग करने का ट्रिक बताया और व्युत्क्रम आपको बताया, दो चीज यहाँ पे बताया हूँ। अगर आपको कुछ भी दिक्कतें हो रही है सो प्लीज कमेंट पे लिखिए कि सर ये मुझे दिक्कत हो रहा है, ये प्रश्न नहीं बन रहा है, तो मैं उसको फिर से करने की कोशिश करूंगा। लेकिन आपको थोड़ा सा पॉजिटिव रेस्पॉन्स दिखाना पड़ेगा कि सर ये हमको समझ में नहीं आ रहा है या फिर इसको इस तरह से करना है, तो वो जब तक वो आप नहीं बोलोगे तो आपका सीखने का प्रोसेस आगे नहीं बढ़ेगा, ठीक है। आशा करता हूं दोस्तों कि ये वाला पोर्शन जो आज मैंने सिखाया है कि आ, कैसे भाग करते हैं, भिन्न का कैसे भाग होता है या फिर व्युत्क्रम कैसे निकालते हैं, मतलब गुणात्मक प्रतिलोम कैसे निकालते हैं, वो सारा चीज आप समझ गए होंगे। सो अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching, God bless you.